मुझे मेरी पहली क्रश मिली फिर्टाइड में मुंबई बहुत फास्ट है तो वह मैं स्कूल में थी नाचरली और यार क्यूंके वह फिर्टाइड है तो हम में काफी मासूमियत थी और जो इनोसेंस वाला प्यार होता नहीं वह बहुत सही होता है क्योंके आपको ज्यादा अपेक्षा नहीं है मैक्सिमम से मैक्सिमम में क्या चाता दो उस टाइम पर कि मैं उसके बाजू में बेठों तीचर मुझे कभी उसके सामें डाटे नहीं मूरगा तो बिल्कूल ही ना बना है अपना स्टार्टिंग से ही सेट था ले तो एक तरफा प्यार नहीं था और हर रिलेशन पर है आपको एक अपेक्षा होती अपने पार्टनर से या एक मुमेंट होता है जो आप सोच के रखते हो कि भाई ये मुमेंट तो हमें क्रेट करना ही है तो मैं बहुत फिल्मी आदम मेरा मुमेंट ये था भाई मुझे डांस करना है स्टेज के उपर स्पोर्टलाइट चाहिए और स्टेज पर और कोई नहीं चाहिए क्योंकि हमने पिच्चर ऐसी देखिया और यहां ये टाइम है जब मुझे रियलाइज हुआ कि भाई भगवान होता है क्योंकि हमारा एक अन्यूल फंक्शन था और उस ताम पे मुझे और उसे सिलेक किया गया ऐस डांसिंग पार्टनर्स मैं का सही है बट सही सेट लाइज तो हम रियर्स करते थे प्रैक्टिस करते थे और एवरीधिंग वस गूइंग स्मूध अंटिल जिस इन परफॉर्मेंस था उसके एक हफ क्योंकि वो टाइम पर इसी प्रता होती है बच्चों में तो सब मेरे ले तौफेल आई थे वो भी एक तौफाल लाई थी उसने मुझे एक रेट कैब गिफ्ट की ती और वो काफी बड़ी थी मेरे सर के लिए बसिकली बाप की चुडा के लाई थी मतलब पैसे नहीं संबाल के रखें रख नहीं है कौन रखेगा मा को दे दिया मा संबाल के रखो अब फिर स्टांडर हो गया सिक्स्थ हो गया I reach my 12 12 के बहुत हो गए अब मैं फाइनली अपना स्ट्रीम चूज कर रहा हूँ और आप डिसाइड़ मास मीड़ कर रहा हूँ एक तेन अचानलक ब भगवान एक्सेप्ट चैट शुरू हमने पूचा तुम क्या कर रही हूँ मतलब वाट इस दो फूदर प्लाइं तो इसने का मैं बी एम एम कर रही हूँ भगवान फिर मैंने पूचा के चलो और टेस्स करते इस लख को तो मैंने उसको पूचा कौन सी कॉलेज में है भलता तो मेरा एड्मिशन प्रोसीजर था वेनिस दे को उसका था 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 थे को तो हमने डिसाइड के चलो फ्राइडे को मुलाकात करें अब मैंने क्योंकि मैं फिल्मी आगवी हूँ तो मैंने फुल सेट कर लिया फ्राइडे को मिलना है लाल टोपी निकाल के रखे गया और यही तो मेरा प्रोसीजर हुआ वेनिस दे को थोड़े को मैंने उसको मैसेच किया हाई क्यूंकि थोड़ा इगो होता है वो टाइप लो एलो ने हाई एसा डेस्परेट नहीं देपना है रिप्लाई नहीं है यहाँ और यहाँ और इगो मैंने का देस्परेशन दिखाने का वक्त हो गया एए देख रहाँ आलफ़बे बड़े जा रहा है अभी नो रिप्लाई है हेलो मैंने का चलो पॉइंट पर आते ही हाई हेलो तो लग गया हमारे तो मैंने उसको मैसेज किया कि हा रहा हूँ यह सपोस्ट टू मेट टोमोरो वेर आवी मीटें आई माइट बी बिजी आफ्टरवर्द्स क्योंके डेस्परेट नहीं दिखना मैसेज ही नहीं आ रहा मैंने का यार भगवाई तो दडी पास्ट, नो रिप्लाइज फ्राइडे आया फ्राइडे को सुबह को एक न्यूस आर्टिकल था कि एक लड़का था जो बारिश के मौसम में बाइक भगाए जा रहा था और अचानक उसकी बाइक स्केड हो गई और वो गिर बड़ा और उसके साथ जो उसकी दोस थी, वो गुजर गई और फोटोस वंदी गाता मेरा मोमेंट फिर रह गया और वो लाल टोपी मैं अभी भी अपने पास संभाल के रखिए not because वो मुझे उसकी याद दिलाता है of course दिलाता है but what's more important is वो मुझे यह आद दिलाता है कि जिंदेगी आज जीना कितना जरूरी है कल के लिए नहीं रुकना चाहिए अगर किसी से प्यार करते हो तो उसका इजार आज ही कर दो माबाब से अगर कोई बात कल के लिए छुपाके रखिये तो आज ही बता दो दोसको अगर कहना ना कि तू मेरा यार है तू मेरा भाई है तो आज बताओ जिंदेगी कहता है यार बहुत छोटी है कल होना हो